डेली, वीकली और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। यह वीडियो है 28 दिसंबर 2021 यानी कि ट्यूसडे के Dainik Rashifal के बारे में। यह एक सामान्य ज्योतिषीय विश्लेषण होता है आपकी गाइडेंस के लिए और आपकी सुविधा के लिए ये राशिफल एक दिन पहले दिया जाता है। क्या उपाय करना है हर बार की तरह वीडियो के अंत में आपको मिल जाएगा। आज आपको कमेंट बॉक्स में क्या लिखना है ये भी आपको स्क्रीन पर दिख जाएगा। राशिफल की शुरुआत से पहले एक बार आज के पंचांग पर नजर डाल लेते हैं। 28 दिसंबर 2021 का पंचांग इस तरह से है। तिथि है नवमी कृष्ण पक्ष की, नक्षत्र है चित्रा, योग है अतिगंध, करण है गरज और वार है मंगलवार। सूर्य उदय का समय है 7:13 AM और सूर्य अस्त का समय है 5:34 PM। कुछ विशेष मुहूर्तों की बात कर लेते हैं। ब्रह्म मुहूर्त है 5:24 AM से लेकर 6:18 AM तक। अभिजीत मुहूर्त 12:03 PM से लेकर 12:44 PM तक और राहु काल जो थोड़ा सा अशुभ समय होता है उसका समय है 2:59 PM से लेकर 4:16 PM तक। अब शुरुआत करते हैं राशिफल का मेष राशि के साथ। मेष राशि के जातकों के लिए दिन पॉजिटिव दिख रहा है। फिजिकल मेंटल दोनों ही लेवल पर अपने आप को काफ़ी स्ट्रांग फील करेंगे। कॉन्फिडेंस भी अच्छा रहेगा। नेगेटिव चीज़ों को भुलाकर आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे तो अच्छा रहेगा। एक चीज़ आपको समझनी पड़ेगी कि यदि कोई नेगेटिव एक्सपीरियंस भी हमारी लाइफ में आते हैं तो बहुत हद तक हमें वो कुछ सिखा के जाते हैं। तो नेगेटिव चीज़ों से कुछ सीखने की कोशिश करेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। छोटी छोटी चीज़ों को जिनको टाले जा रहे हैं बहुत समय से, उनको आज पूरा करने की कोशिश करिए, क्योंकि आगे जाके वही चीज़ें बहुत आपको मुश्किल देंगी। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं आज का दिन बहुत अच्छा नहीं दिख रहा, थोड़े लेज़ी फील करेंगे। छोटी छोटी बातों पे आपको गुस्सा आ जाएगा।
इन चीज़ों को थोड़ा कंट्रोल करके रखना पड़ेगा आपको, क्योंकि आज का दिन आपके लिए बहुत पॉजिटिव नहीं दिख रहा। कार्य क्षेत्र में झगड़े हो सकते हैं और एफर्ट्स की भी आपकी तरफ से कमी रहेगी। बिजनेस के हिसाब से आज का दिन अच्छा दिख रहा है, स्टेबल दिन दिख रहा है, पैसे के हिसाब से भी अच्छा है और मान सम्मान के हिसाब से भी आज का दिन बहुत अच्छा है। जो लोग बिजनेस करते हैं आज का दिन बहुत ज़्यादा अच्छा है। ज्वेलरी से रिलेटेड कोई भी आप बिजनेस करते हैं या एनिमल्स से रिलेटेड कोई भी बिजनेस करते हैं तो दिन बहुत अच्छा दिख रहा है। रिलेशनशिप के हिसाब से अपने रिलेशनशिप में कुछ नयापन लाने के बारे में बहुत टाइम से सोच रहे थे तो उसके लिए आज का दिन उपयुक्त है। थोड़ा आपको अपनी तरफ से एफर्ट्स लगाने पड़ेंगे, कुछ ना कुछ नया रिलेशनशिप में इंट्रोड्यूस करना चाहते हैं, उसके लिए आज का दिन उपयुक्त है। वैवाहिक जीवन के लिए आज का दिन बहुत अच्छा तो नहीं कहूँगा, थोड़े झगड़े दिख रहे हैं, छोटी-छोटी बातों पर काफ़ी वाद विवाद आप दोनों के बीच में हो सकते हैं। स्टूडेंट्स के लिए दिन बहुत अच्छा है, बैलेंस्ड दिन दिख रहा है। अपने स्टडी को और सोशल लाइफ को, अपनी एक्टिविटीज़ को, सबको बहुत बैलेंस करके आगे बढ़ेंगे। अच्छा दिन है स्टूडेंट्स के लिए। सेहत की बात करें तो पैरों में दर्द रहेगा और लोअर बैक में भी दर्द रह सकता है। लकी नंबर है फोर, लकी कलर है येलो, भाग्य प्रतिशत है सेवेंटी परसेंट। आप चलते हैं टॉरस यानी कि वृषभ की तरफ। आज अपने ऊपर ध्यान देने का दिन है, अपने आप को खुश करने का दिन है। जो आपको अच्छा लगता है, जिससे आपको खुशी मिलती है, वो चीज़ आज करिए। अपने आप को पैम्पर करिए, अपने साथ समय व्यतीत करिए, आपको अच्छा लगेगा। अपनी हॉबीज़ पे आज ध्यान देंगे तो दिन बहुत अच्छा जाएगा। साथ ही में थोड़ा सा अलग टाइम निकाल के एनालाइज कीजिए चीज़ों को, क्या सही जा रहा है, क्या गलत जा रहा है, कहाँ पे लाइफ में इम्प्रूव कर सकते हैं। आपको बहुत कोई अच्छा आइडिया आज आ सकता है। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं, आज का दिन बहुत अच्छा मेरे को नहीं दिख रहा। फिजिकली थोड़े एग्जॉस्टेड फील करेंगे, काम पर ज़्यादा ध्यान आप नहीं दे पाएंगे, ना ही आज जॉब सेटिस्फैक्शन दिख रही है। बहुत अच्छा दिन नहीं दिख रहा मेरे को करियर के हिसाब से, जॉब के हिसाब से। बिजनेस में इमोशंस बहुत हाई रहेंगे, स्पेशली जो लोग फैमिली इन्वॉल्व बिजनेस करते हैं, जिसमें फैमिली मेम्बर्स साथ में काम करते हैं, ओवर इमोशनल रहेंगे। कुछ चीज़ें हो सकती है, फैमिली के इश्यूज बीच में आ सकते हैं जो आपको थोड़ा तंग कर सकते हैं। रिलेशनशिप की बात करें तो जिनका रिलेशनशिप रिसेंटली ख़त्म हुआ था, जिनका रिसेंटली ब्रेकअप हुआ था, भाग्य आपको एक और मौका दे सकता है चीज़ें दोबारा ठीक करने का, पैचअप करने का। वैवाहिक जीवन में आज का दिन थोड़ा सीरियसनेस लेके आएगा। छोटी-छोटी चीज़ों पे रिएक्ट आप करेंगे। वाणी में भी थोड़ी कठोरता, थोड़ी कटुता दिख रही है, जिसके कारण वैवाहिक जीवन में थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है।
स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है, भाग्य साथ देगा, स्टेबिलिटी दिख रही है, कोई अच्छी न्यूज़ आपकी तरफ आ सकती है। बहुत पॉजिटिव दिन है स्टूडेंट्स के लिए। सेहत के हिसाब से जिनको डायबिटीज़ है आपको बहुत ध्यान देने की ज़रूरत है आज। लकी नंबर है छः, लकी कलर है आपका ग्रीन, भाग्य प्रतिशत है 72%। चलते हैं जेमिनाई यानी कि मिथुन राशि की तरफ। एनर्जी आपकी काफ़ी हाई रहेगी, अपने आप पे कॉन्फिडेंस आपका बहुत हाई रहेगा आज। प्रेजेंस ऑफ माइंड भी आपका बहुत शार्प रहेगा। स्पॉन्टेनियस कोई ऐसा निर्णय ले सकते हैं, किसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन एकदम निकाल सकते हैं जो आपको बहुत हेल्प करेगा। किसी से गाइडेंस चाहिए थी तो आज आपको वो गाइडेंस भी मिल सकती है। एक चीज़ कहूँगा, आज अपने लिए थोड़ा पीसफुल टाइम निकालने की कोशिश कीजिए। आधा घंटा एक घंटा हर चीज़ से दूर, टेक्नोलॉजी से दूर, फ़ोन से दूर, अलग बैठिए। थोड़ा मेडिटेशन करना है मेडिटेशन कीजिए, या कुछ भी मत कीजिए, बस आधा घंटा एक घंटा अपने लिए अलग से निकालिए और उसमें आराम कीजिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा। आने वाले दिन भी आपके काफ़ी स्टेबल जाएंगे। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं आज का दिन अच्छा दिख रहा है, बहुत अच्छा दिख रहा है। पूरी अथॉरिटी रहेगी, पावर रहेगी आपके पास। अपने काम के लिए आपको पॉपुलैरिटी भी मिल सकती है आज। आज राजयोग बना हुआ है दशांशा में, बहुत अच्छा दिन है करियर के लिए। बिजनेस के लिए भी आज का दिन अच्छा है, स्पेशली उनके लिए जिनका रिसेंटली कोई लॉस हुआ है बिजनेस में। आज अचानक से उस लॉस की भरपाई हो सकती है, अचानक से कोई ऐसा कॉन्ट्रैक्ट आ सकता है जो उस लॉस की भरपाई कर देगा। वैसे भी ओवरऑल अच्छा दिन है आज का। किसी ट्रेड का काम करते हैं, सामान का लेन देन बहुत जहाँ होता है, अच्छा दिन रहेगा। रिलेशनशिप के हिसाब से छोटी-छोटी चीज़ों को नज़रअंदाज यदि कर देंगे, उस पर रिएक्ट नहीं करेंगे तो दिन अच्छा जाएगा, वरना बहुत प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। वैवाहिक जीवन की बात करें तो आज का दिन बहुत अच्छा है। स्पेशली आप दोनों के वैवाहिक जीवन में यदि प्रॉब्लम आ रही थी और दोनों ही उसको सॉल्व करना चाह रहे थे लेकिन पता नहीं चल रहा था कि कैसे शुरुआत करें, तो उस चीज़ में आपको आज हेल्प मिल सकती है। हो सकता है किसी बड़े की गाइडेंस मिल जाए। स्टूडेंट्स को एक ही चीज़ कहूँगा, आज थोड़ा धैर्य बना के रखिएगा, जल्दबाजी मत कीजिएगा। जल्दबाजी यदि आज करी तो आपको बहुत महंगा पड़ेगा। सेहत के हिसाब से एसिडिटी की प्रॉब्लम और फीवर आपको हो सकता है दिन के लेटर हाफ में। लकी नंबर है टू, लकी कलर है आपका ऑरेंज और भाग्य प्रतिशत है 73%। चलते हैं कैंसर यानी कि कर्क राशि की तरफ। कॉन्फिडेंस लेवल पे थोड़ा काम करना पड़ेगा। थोड़ा कॉन्फिडेंस यदि आपने इंप्रूव कर लिया तो आने वाले दिन आपके बहुत अच्छे रहेंगे। अपनी फैमिली के साथ थोड़ा टाइम स्पेंड कीजिए, अपने क्लोज रिलेटिव्स के साथ थोड़ा टाइम स्पेंड कीजिए। यदि किसी के साथ संबंधों में दरार आ गई थी तो उसको ठीक करने की कोशिश कीजिए। थोड़ा रिलैक्स करेंगे आज, अपने लिए एक रिलैक्सिंग टाइम निकालेंगे तो आपको बहुत अच्छा फील होगा।
करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं बहुत अच्छा दिन है। जो लोग करियर की शुरुआत करना चाह रहे थे, समझ नहीं आ रहा था कि कैसे करें, कोई अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रही थी, उनको भी आज कोई बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। वैसे भी दिन आज बहुत अच्छा है जॉब के लिए। जो लोग अकाउंट्स से रिलेटेड कुछ भी काम करते हैं या फिर ह्यूमन रिसोर्स से रिलेटेड कुछ भी जॉब करते हैं, दिन अच्छा है। बिजनेस के हिसाब से एनालिसिस का दिन है, थोड़ा टाइम निकालिए, बिजनेस को एनालाइज कीजिए। साल का अंत होने वाला है, अगले साल की क्या प्लानिंग है, एटलीस्ट पहले दो महीने तीन महीने की, उस पर थोड़ा काम करेंगे तो अच्छा रहेगा। रिलेशनशिप के हिसाब से आज का दिन बहुत अच्छा है। पूर्णता का भाव आता हुआ दिख रहा है रिलेशनशिप में। कुछ चीज़ें जो अधूरी थी आज वो पूरी हो सकती हैं। अच्छा टाइम स्पेंड करेंगे अपने पार्टनर के साथ। वैवाहिक जीवन के हिसाब से अच्छा दिन है, पैशनेट दिन है, लेकिन एग्रेशन आपके साइड से ज़्यादा हो सकता है। उसको यदि नियंत्रण नहीं कर पाए, नियंत्रित नहीं कर पाए तो थोड़ी प्रॉब्लम फेस कर सकते हैं। स्टूडेंट से यही कहूँगा कि अपनी प्रॉब्लम के लिए अपने गुरु, अपने शिक्षक, अपने सीनियर्स को अप्रोच कीजिए, आपको अपना सॉल्यूशन मिल जाएगा। सेहत के हिसाब से रक्त संबंधित विकार, बीपी की प्रॉब्लम बहुत तंग करेगी। लकी नंबर है वन, लकी कलर है आपका डार्क ग्रीन, भाग्य प्रतिशत है 72%। आप चलते हैं लियो यानी कि सिंह राशि की तरफ। आज एक चीज़ कहूँगा कि किसी से बदले की भावना मत रखिएगा। क्रोध में आकर, बदले की भावना में आकर कोई निर्णय आपको नहीं लेना, वरना कुछ गलत अपने लिए ही कर बैठेंगे। नेगेटिव थॉट्स को अपने माइंड में बिल्कुल भी जगह नहीं देनी। जैसे थॉट्स आएंगे आप काम भी आज वैसे ही करने वाले हैं, तो ये आपके ऊपर है। पॉजिटिव थॉट्स रखने हैं वैसे काम करना है, या नेगेटिव थॉट्स रख के उल्टा सीधा काम करना है। किसी को जज मत कीजिएगा, जजमेंटल कमेंट्स मत पास कीजिएगा। हमारे पास कोई हक नहीं होता किसी को जज करने का। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं बहुत ज़्यादा अच्छा दिन है, भाग्य साथ देगा। नवामसा में भी अच्छे योग हैं, दशांशा में भी अच्छे योग हैं। करियर में आगे बढ़ने का मौका मिल सकता है। जो लोग मार्केटिंग आदि में काम करते हैं, सेल्स में स्पेशली जो लोग काम करते हैं, दिन बहुत अच्छा रहेगा। बिजनेस की बात करें तो थोड़ा अनस्टेबल दिन दिख रहा है। वैसे ठीक दिन है, लेकिन थोड़ा अनस्टेबिलिटी आ सकती है आपके माइंड के कारण। माइंड थोड़ा कंट्रोल में नहीं रख पाएंगे, कई गलत निर्णय ले बैठेंगे जल्दबाजी में, जिसके कारण आपको ही भुगतना पड़ेगा। रिलेशनशिप की बात करते हैं, ट्रस्ट की कमी हो गई है, उस ट्रस्ट की कमी को ठीक करने की कोशिश कीजिए। इंग्लिश में इसको बोलते हैं ट्रस्ट डेफिसिट। वो जो ट्रस्ट डेफिसिट हो गया है उसको दूर करने की कोशिश कीजिए। वैवाहिक जीवन ठीक ठाक है आज का, स्पिरिचुअल लेवल पर कनेक्ट कर पाएंगे, लेकिन अपने पार्टनर की छोटी सी गलती को भी नज़रअंदाज नहीं कर पाएंगे, जिसके कारण प्रॉब्लम्स हो सकती है।
स्टूडेंट्स के लिए दिन अच्छा है। यदि किसी चीज़ को लेकर भ्रम की स्थिति उत्पन्न हो गई थी, कंफ्यूजन की स्थिति उत्पन्न हो गई थी, चीज़ें अनक्लियर रह रही थी, वो सब चीज़ें आज दूर हो सकती हैं। सेहत की बात करें तो सांसों से संबंधित प्रॉब्लम, ब्रीदिंग प्रॉब्लम, चेस्ट संबंधित रोग तंग करेंगे। लकी नंबर है वन, लकी कलर है पिंक, भाग्य प्रतिशत है 75%। अब चलते हैं कन्या यानी कि वर्गो राशि की तरफ। आज थोड़ा संभल के रहिएगा क्योंकि एक्सीडेंट के योग आपके बन रहे हैं। गाड़ी चलानी है, गाड़ी चलाते हैं, बाहर जाते हैं, ट्रैवल करते हैं, थोड़ा संभल के रहिएगा, एक्सीडेंट के योग बने हुए हैं। एक चीज़ कहूँगा कि थोड़ा इंजॉय करने की कोशिश कीजिए, छोटी-छोटी चीज़ों में खुशियाँ ढूंढने की कोशिश कीजिए, प्यार बांटने की कोशिश कीजिए, आपका दिन बहुत पॉजिटिव जाएगा। करियर के हिसाब से दिन बहुत अच्छा है, भाग्य साथ देगा। करियर में आगे बढ़ने का मौका मिल सकता है, एक्सपेंड करने का मौका मिल सकता है। बहुत अच्छा दिन है। कंसल्टेशन का या कंसल्टेशन से रिलेटेड कोई भी जॉब करते हैं, दिन बहुत अच्छा है। बिजनेस के हिसाब से दिन अच्छा है, काफ़ी एक्शन लेते हुए दिखेंगे आज आप, काफ़ी प्रैक्टिकल अप्रोच रहेगी, लेकिन थोड़ा एग्रेशन भी हो सकता है, उसको कंट्रोल कीजिएगा। एग्रीकल्चर से जुड़ा, ट्रैवलिंग से जुड़ा कोई भी बिजनेस है, अच्छा दिन है। रिलेशनशिप के हिसाब से अच्छा दिन है, ऑर्डिनरी दिन है, नॉर्मल दिन है। जैसा मैंने पहले भी बताया था कि छोटी-छोटी चीज़ों में खुशियाँ ढूंढेंगे आज, तो रिलेशनशिप में भी अच्छा समय रहेगा। वैवाहिक जीवन के हिसाब से ईगो दिख रहा है आज आप दोनों के बीच में, ईगो क्लैशेस हो सकते हैं, जहां सेल्फ रिस्पेक्ट की बात आती है उसके कारण वाद विवाद हो सकते हैं, तो थोड़ा प्रॉब्लम आज दिख रही है वैवाहिक जीवन में। स्टूडेंट्स की बात करें तो डिटर्मिनेशन का लेवल बहुत हाई रहेगा, जिसके कारण अपने स्टडी में अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे। सेहत की बात करें तो एंग्जाइटी डिसऑर्डर्स तंग करेंगे। लकी नंबर है थ्री, लकी कलर है आपका लाइट पिंक, भाग्य प्रतिशत है 73%। अब चलते हैं लिब्रा यानी कि तुला राशि की तरफ। अपनी लाइफ में कोई चेंज लाना चाह रहे थे बहुत समय से, तो उसके लिए आज का दिन उपयुक्त है। वो चेंज लाने की आज कोशिश करेंगे तो सही डायरेक्शन में बढ़ पाएंगे। एक दिन में कोई चेंज नहीं आता, लेकिन कभी ना कभी तो शुरुआत करनी पड़ती है। बैलेंस दिख रहा है दिन आज का, मेंटल और फिजिकल एनर्जी दोनों मैच करेगी, बैलेंस रहेगी। बहुत अच्छा दिन दिख रहा है आज का। कहीं पे जाने का यदि दिल नहीं करता और आपको कोई फोर्स करता है तो बिल्कुल मत जाइएगा, क्योंकि शायद वहाँ पे जाकर आप कुछ बुरा कह दें, बुरा बोल दें, जिसका एक नेगेटिव इम्पैक्ट आपके संबंधों पर पड़ सकता है। करियर की बात करें तो दिन अच्छा है। किसी की बुराई ना करें, निंदा ना करें, कटाक्ष के शब्द ना बोलें आज किसी को अपने कार्य क्षेत्र पे, वरना चीज़ें थोड़ा आपके विरुद्ध जा सकती हैं। बिजनेस की बात करें तो जिस चीज़ को लेकर बहुत कार्यरत थे, प्रयासरत थे, उसके बहुत जल्दी आपको अच्छे रिजल्ट मिल सकते हैं।
फूड आइटम्स से रिलेटेड कुछ भी बिजनेस है आपका तो दिन बहुत अच्छा है। रिलेशनशिप की बात करें तो बहुत ज़्यादा अच्छा दिन है, हर तरफ से प्रॉस्पेरिटी दिख रही है। अच्छा टाइम स्पेंड करेंगे अपने पार्टनर के साथ, रोमांटिक टाइम स्पेंड करेंगे। वैवाहिक जीवन की बात करूं तो कम्युनिकेशन बेटर करने की ज़रूरत है। थोड़ा मिसकम्युनिकेशन हो रहा है, उसको ठीक करने की कोशिश कीजिए, वरना आगे जाके चीज़ें बहुत अनस्टेबल हो जाएंगी। स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। पैसों के सम-, से संबंधित कोई प्रॉब्लम आ रही थी, घर से कोई प्रॉब्लम आ रही थी, मदद नहीं मिल रही थी, इन सब चीज़ों में आपको कोई पॉजिटिव न्यूज़ आज मिलेगी, कोई बहुत अच्छी न्यूज़ आपकी तरफ आज आ सकती है। सेहत की बात करें तो कफ रोग तंग करेंगे। लकी नंबर है टू, लकी कलर है आपका ब्लू और भाग्य प्रतिशत है 71%। आप चलते हैं स्कॉर्पियो यानी कि वृश्चिक की तरफ। पॉजिटिव थिंकिंग रखेंगे तो दिन बहुत अच्छा जाएगा। नेगेटिव थिंकिंग की शुरुआत कर दी तो दिन उसी में उलझ के रह जाएगा। किसी की मदद करने की आज कोशिश करें, किसी को सर्व करने की कोशिश करें। ज़रूरी नहीं कि आर्थिक रूप से ही, किसी की भी मदद आज करेंगे आपको बहुत अच्छा लगेगा, इमोशनली अच्छा फील करेंगे, जिसका अफेक्ट आपके पूरे दिन पे, पूरे दिन की दिनचर्या पर पड़ेगा। अच्छा दिन जाएगा आपका। यात्रा के योग अचानक से बन सकते हैं जो काफ़ी आपको शुभ फल दे पाएंगे। करियर पे चलते हैं, जो लोग जॉब करते हैं अच्छा दिन है, इंट्यूशन अच्छा रहेगा, चीज़ों को समझने की क्षमता अच्छी रहेगी, क्रिएटिव रहेंगे, लेकिन साथ ही साथ ओवर इमोशनल भी रहेंगे। यदि आपके साथ किसी ने कुछ मजाक भी कर दिया शायद उसको भी सहन नहीं कर पाएंगे, जिसके कारण कुछ नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ सकता है। बिजनेस के हिसाब से एक चीज़ कहूँगा, जिस चीज़ में काम कर रहे हैं, जिस प्रोजेक्ट पर, जिस कॉन्ट्रैक्ट पर काम करते रहिए, आने वाले समय में बहुत जल्द आपको उसके अच्छे रिजल्ट मिलने वाले हैं। रिलेशनशिप के हिसाब से अच्छा दिन है। जैसा आप चाहते हैं रिलेशनशिप, उसके ऑलमोस्ट पास आपका रिलेशनशिप पहुंच चुका है, उसका स्टेटस पहुंच चुका है। अच्छा टाइम एट द प्रेजेंट आप स्पेंड कर रहे हैं। अच्छा दिन दिख रहा है आज का रिलेशनशिप के हिसाब से। वैवाहिक जीवन में फिजिकल कंपैटिबिलिटी रहेगी, लेकिन इमोशनल कंपैटिबिलिटी की थोड़ी कमी रहेगी। ओवर सेंसिटिव, ओवर इमोशनल वैवाहिक जीवन में भी दिख रहे हैं, जिसके कारण कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन बहुत ज़्यादा अच्छा है। भाग्य आपका बहुत साथ देने वाला है। आज के दिन का आपको लाभ ज़रूर उठाना चाहिए। सेहत की बात करें तो चेस्ट संबंधित रोग तंग करेंगे, कफ रोग बहुत तंग करेंगे। लकी नंबर है वन, लकी कलर है ब्लू और भाग्य प्रतिशत है 73 पर। अब चलते हैं सेजिटेरियस यानी कि धनु राशि की तरफ। जैसे चीज़ें जा रही हैं, एक फ्लो होता है उनका, उनको छेड़ने की कोशिश मत कीजिए, जल्दबाजी आज करने की कोशिश मत कीजिए, अपने हिसाब से चीज़ों को करने की आज कोशिश मत कीजिए, वरना बहुत प्रॉब्लम हो जाएंगी।
थोड़ा रिलैक्स रहेंगे, धैर्य रखेंगे तो दिन अच्छा जाएगा, वरना प्रॉब्लम होगी। अपनी निजी ज़िंदगी में कोई प्रॉब्लम चल रही है तो उसको किसी के साथ शेयर कीजिए, आपको अच्छा फील होगा। करियर पे चलते हैं, दिन अच्छा है। स्पेशली कॉरपोरेट सेक्टर में जो काम करते हैं दिन अच्छा है, काफ़ी क्रिएटिव रहेंगे, अपनी क्रिएटिविटी के कारण आपको थोड़ा मान सम्मान भी मिल सकता है। बिजनेस की बात करें तो कोई प्रॉब्लम यदि चल रही थी पार्टनर्स के साथ, क्लाइंट्स के साथ और किसी के साथ, तो उसका सॉल्यूशन आज आपको मिल सकता है। थोड़ा आपको एफर्ट्स लगाने पड़ेंगे। रिलेशनशिप अच्छा नहीं दिख रहा आज का, रिलेशनशिप लाइफ, लव लाइफ अच्छी नहीं दिख रही। पुरानी चीज़ें याद आएंगी, पुराने एक्सपीरियंसेस याद करेंगे, करेंगे आप, उनको बार बार आज कन्वर्सेशन में लाएंगे, जिसके कारण थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। वैवाहिक जीवन अच्छा दिख रहा है। जिनका वैवाहिक जीवन बहुत प्रॉब्लम से गुजर रहा था, आज भाग्य अचानक से एक मौका दे सकता है। यदि आपने उसको यूटिलाइज कर लिया तो चीज़ें दोबारा से पटरी पर आ सकती हैं। स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन अच्छा नहीं दिख रहा, कोई बुरी न्यूज़ मिलेगी जिसके कारण बहुत इम्पैक्ट पड़ेगा आप पर, जिसके कारण आपकी स्टडी पूरे दिन की थोड़ी अफेक्ट हो सकती है। हेल्थ के हिसाब से एंग्जाइटी डिसऑर्डर्स तंग करेंगे। लकी नंबर है नाइन, लकी कलर है आपका ग्रीन, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। अब चलते हैं कैप्रिकॉन यानी कि मकर राशि की तरफ। किसी नई चीज़ की शुरुआत के लिए आज का दिन उपयुक्त है, बहुत अच्छा है। कुछ भी आज नया शुरू करते हैं उसमें भाग्य आपका बहुत साथ देगा। क्रिएटिव रहेंगे, साथ ही अपने आप को एक्सप्रेस करने की आज कोशिश कीजिए, वो भले ही व्यक्तिगत ज़िंदगी में हो या प्रोफेशनल लाइफ में हो। अपने ऊपर थोड़ा विश्वास लाइए, एबिलिटीज़ बहुत हैं आप में, विश्वास की कमी दिख रही है। करियर पे चलते हैं, बहुत अच्छा दिन है आज का। पैसे के हिसाब से हो, मान सम्मान के हिसाब से हो, करियर की अपॉर्चुनिटीज़ के हिसाब से हो, अच्छा दिन है। नई जॉब ट्राई कर रहे थे, कोई अच्छी न्यूज़ मिल सकती है। फूड इंडस्ट्री से जुड़ा, कम्युनिकेशन से जुड़ा कोई भी जॉब करते हैं, दिन अच्छा रहेगा। बिजनेस के हिसाब से भी आज का दिन अच्छा दिख रहा है। जो आपको आइडियाज़ आ रहे थे बहुत समय से, लेकिन प्रैक्टिकलिटी में समझ नहीं आ रहा था कि उसको प्रैक्टिकल कैसे करें, वो रास्ता भी आज आपको मिल सकता है। अच्छा दिन है बिजनेस के लिए भी। बिजनेस में भी फूड इंडस्ट्री से जुड़ा कोई भी काम करते हैं, दिन अच्छा है। रिलेशनशिप की बात करें तो काफ़ी इंटेंसिटी रहेगी आपकी तरफ से। अगर आपके पार्टनर आपकी तीव्रता को, इंटेंसिटी को, एनर्जी को मैच नहीं कर पाते तो थोड़ा अपने ऊपर धैर्य रखिएगा। वैवाहिक जीवन के हिसाब से बहुत अच्छा दिन है। वैवाहिक जीवन का संपूर्ण आनंद आज उठा पाएंगे। स्टूडेंट्स के लिए दिन अच्छा है, बहुत अच्छा हो सकता है यदि दिन की शुरुआत मेडिटेशन से करेंगे। मेडिटेशन कीजिए, आपका फोकस बढ़ेगा, अच्छा दिन जाएगा आपके लिए। सेहत की बात करें तो स्लीप डिसऑर्डर्स तंग करेंगे। लकी नंबर है वन, लकी कलर है आपका ऑरेंज, भाग्य प्रतिशत है सेवेंटी सिक्स परसेंट। चलते हैं एक्वेरियस यानी कि कुंभ राशि की तरफ। यदि आज कोई निर्णय लेना है तो बहुत सोच समझकर आपको लेना पड़ेगा। आज कोई गलत निर्णय लिया तो बहुत भारी पड़ेगा।
बहुत सोच समझकर आपको कुछ भी कदम उठाना है आज। कोई चेंज लाना चाहते हैं अपनी लाइफ में, उसके लिए अच्छा दिन है, लेकिन जल्दबाजी नहीं करनी। थोड़े जेनरस रहेंगे, लोगों की हेल्प करेंगे तो दिन अच्छा जाएगा। करियर पे चलते हैं, दिन अच्छा है, थोड़े सीरियस रहेंगे, आ, किसी से कटु मत बोलिएगा वरना थोड़ा आपके लिए बुरा हो सकता है। एडमिनिस्ट्रेशन लेवल पर कुछ काम करते हैं, किसी बड़ी इंडस्ट्री में काम करते हैं, दिन बहुत अच्छा जाएगा। बिजनेस के हिसाब से स्टेबल दिन दिख रहा है। जिस चीज़ में काम कर रहे हैं, जहाँ पे आपका फोकस है, वो फोकस बना के रखिए, आपको बहुत जल्दी उसके अच्छे परिणाम मिलने वाले हैं। अच्छा दिन है बिजनेस के हिसाब से भी। रिलेशनशिप की बात करें तो जिनका रिलेशनशिप अभी अभी स्टार्ट हुआ है, अपने पार्टनर को जानने का मौका मिलेगा, बहुत अच्छा टाइम उनके साथ आज स्पेंड कर पाएंगे। वैवाहिक जीवन की बात करें तो बहुत अच्छा टाइम है आज का, बहुत रोमांटिक टाइम अपने लाइफ पार्टनर के साथ स्पेंड कर पाएंगे। कोई प्रॉब्लम्स यदि आ रही थी तो आज लगेगा कि कुछ था ही नहीं ऐसा। बहुत अच्छा टाइम स्पेंड करेंगे अपने लाइफ पार्टनर के साथ। फिजिकल कंपैटिबिलिटी बहुत अच्छी दिख रही है। स्टूडेंट्स के लिए कुछ ऐसा हो सकता है जो उनको बहुत उत्साहित कर देगा, बहुत एनकरेजमेंट उनको देगा, जिसके कारण वो बहुत पॉजिटिव फील करेंगे और आज अपने लिए कुछ अच्छा अर्जित कर सकते हैं। सेहत की बात करें तो यदि दिनचर्या अच्छी नहीं है पिछले कुछ दिनों से तो उसका हेल्थ पे इम्पैक्ट पड़ेगा, लाइफस्टाइल डिसऑर्डर्स तंग करेंगे। लकी नंबर है थ्री, लकी कलर है आपका ग्रे, भाग्य प्रतिशत है 68%। चलते हैं पाइसेस यानी कि मीन राशि की तरफ। आज का दिन पाइसेस मीन राशि के लिए बहुत अच्छा है। हर तरफ से भद्रता शुभता आती हुई दिख रही है। भाग्य साथ देगा, कोई पॉजिटिव न्यूज़ मिल सकती है। अपनी एनर्जी को ढंग से डायरेक्ट कीजिए, चैनलाइज कीजिए। गलत जगह पे आपकी एनर्जी लगी तो पूरा दिन वेस्ट होगा। कुछ आपको अचानक से आज निर्णय लेने पड़ सकते हैं जिनको बहुत समय से टाल रहे थे, उसके बारे में कोई कॉन्क्रीट निर्णय आपको आज लेना पड़ेगा। करियर पे चलते हैं। दिन अच्छा है लेकिन जल्दबाजी रहेगी आपके अंदर, रेस्टलेस से फील करेंगे, हर काम जल्दीबाजी में करने की कोशिश करेंगे। इस चीज़ का थोड़ा ध्यान रखिएगा वरना कुछ गलत कर बैठेंगे। बिजनेस की बात करें तो कुछ नया इंट्रोड्यूस आप करना चाह रहे हैं अपने बिजनेस में, लेकिन अभी शायद या तो साहस नहीं जुटा पा रहे या चीज़ें आपको समझ नहीं आ रही, उसके बारे में एक क्लैरिटी आज आपको आ जाएगी कि कैसे चीज़ों को अब शुरू करना है। रिलेशनशिप की बात करें तो बहुत अच्छा दिन नहीं दिख रहा। आपके पार्टनर आपको इग्नोर करेंगे, शायद जानबूझ के ना करें लेकिन फिर भी इग्नोरेंस होगा, जिसके कारण आप थोड़ा बुरा फील कर सकते हैं। वैवाहिक जीवन की बात करें तो फिजिकल कंपैटिबिलिटी तो दिख रही है लेकिन मेंटल कंपैटिबिलिटी बिल्कुल नहीं है। ईगो क्लैशेस होंगी, वैचारिक मतभेद रहेंगे, जिसके साथ जिसके कारण थोड़ा सा प्रॉब्लम्स हो सकती है।
स्टूडेंट से यही कहूँगा, अपने विचारों पर, अपनी वासना पर कंट्रोल करके रखिएगा आज, वरना कुछ बुरा आपके साथ हो सकता है। सेहत की बात करें तो सर से संबंधित रोग तंग करेंगे, एंग्जाइटी डिसऑर्डर्स बहुत तंग करेंगे। लकी नंबर है सेवन, लकी कलर है ग्रीन, भाग्य प्रतिशत है 77%। आज का उपाय आपके लिए है कि नित्य पूजा के बाद सुबह सुबह हनुमान चालीसा का एक बार और भैरव चालीसा का एक बार पाठ करना है। साथ ही में हनुमान जी को दो घी के दिए अर्पण करने हैं और हर घी के दिए में आपको एक एक लौंग का दाना डाल देना है। इससे दिन बहुत शुभ जाएगा। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए ओम।